नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की, जहां पर विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी, Samajwadi Party और कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी समेत राजनीतिक दल मतदाताओं को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी बीच हम आपको उत्तर प्रदेश के प्रमुख राजनीतिक दलों के बारे में विस्तृत जानकारी देंगे। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय दल के साथ साथ प्रांतीय दल भी हिस्सा लेते हैं। ऐसे में चुनाव आयोग राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त दलों को राष्ट्रीय स्तर पर चुनाव चिन्ह और प्रांतीय दलों को प्राप्त प्रांत स्तर पर चुनाव चिन्ह का आवंटन करता है। भारतीय जनता पार्टी साल 1980 में जनता पार्टी के समाप्त होने के बाद स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी ने पूर्व जनसंघ के नेताओं के साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी का निर्माण किया था। हालांकि श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसके जनक माने जाते हैं, क्योंकि साल 1951 में भारतीय जनसंघ से भाजपा के निर्माण की कहानी शुरू हो गई थी और फिर 1977 में आपातकाल के खत्म होने के बाद जनता पार्टी में जनसंघ का विलय हो गया। इसके बाद जब जनता पार्टी खत्म हुई तो भाजपा का उदय हुआ। उत्तर प्रदेश में भाजपा की बात की जाए तो पार्टी मौजूदा समय में योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में सरकार में विराजमान है। 403 सीट वाली विधानसभा में भाजपा के 303 विधायक हैं। ऐसे में भाजपा फिर से सत्ता में वापसी की पुरजोर कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार बनी थी, लेकिन वो डेढ़ साल ही चल सकी। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार सत्ता पाने वाली भाजपा को दूसरी बार सत्ता में आने में करीब पांच साल का समय लग गया और साल उन्नीस सौ संतानवे में तेरहवीं विधानसभा में भाजपा सत्ता में आई और इस बार भी कल्याण सिंह की ही ताजपोशी हुई, लेकिन भाजपा को जल्दी जल्दी अपने मुख्यमंत्री बदलने पड़े, जिसकी वजह से राम प्रकाश गुप्ता के बाद Rajnath Singh को भी मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला। इसके बाद भाजपा को 15 साल का इंतजार करना पड़ा। 2017 का चुनाव पार्टी ने रिकॉर्ड मतों से जीता और फिर योगी आदित्यनाथ की ताजपोशी हुई, जिनके नाम पर पार्टी 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ रही है। Samajwadi Party. Samajwadi Party का उत्तर प्रदेश की राजनीति से सीधा संबंध है। Samajwadi Party या तो सरकार में रहती है या फिर विपक्ष में, लेकिन इसकी भूमिका जरूर होती है। साल उन्नीस सौ बानवे में स्थापित हुई Samajwadi Party के संस्थापक व संरक्षक Mulayam Singh Yadav हैं, जो उत्तर प्रदेश के तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इसके अलावा रक्षा मंत्री भी रह चुके हैं। फिलहाल अखिलेश यादव इस दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जो योगी आदित्यनाथ से पहले प्रदेश के मुखिया थे। इस दल को मुसलमानों और पिछड़ी जातियों का आशीर्वाद मिलता है। आज प्रदेश में Samajwadi Party की जो भी साख है वो मुलायम सिंह और उनके भाई शिवपाल यादव ने गांव-गांव साइकिल से यात्रा करके बनाई है, जिसे ठुकराया नहीं जा सकता है। फिलहाल शिवपाल यादव प्रगतिशील Samajwadi Party की सियासत करते हैं, लेकिन 2022 के चुनावों में अखिलेश के साथ मिलकर भाजपा के खिलाफ लड़ने वाले हैं। दोनों के बीच लंबे समय से बातचीत चल रही थी, जो पूरी हो चुकी है।
माना जाता है कि Samajwadi Party एक समाजवादी समाज बनाने में विश्वास करती है, जो समानता के सिद्धांत पर काम करता है। इसके अलावा पार्टी राम मनोहर लोहिया और Chaudhary Charan Singh के आदर्शों में चलने में भी विश्वास रखती है। बहुजन समाज पार्टी यानी कि बसपा। कांशीराम ने साल उन्नीस सौ चौरासी में बहुजन समाज पार्टी की स्थापना की थी, जिसका लक्ष्य बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय पर आधारित है। बसपा एक राष्ट्रीय राजनीतिक दल है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अलावा दूसरे राज्यों में इसका प्रभाव लगातार कम होते हुए दिखाई दे रहा है, या यूं कहें कि बचा ही नहीं है। महज साल 2007 का विधानसभा चुनाव छोड़ दिया जाए तो पार्टी किसी भी विधानसभा चुनाव में 100 सीटों का भी आंकड़ा पार नहीं कर पाई है। साल 2002 के चुनाव में पार्टी अंठानवे सीटों पर तक जरूर पहुंची और अगले विधानसभा चुनाव में सर्वाधिक 206 सीटें प्राप्त की थी, लेकिन बसपा का करिश्मा फिर दिखाई नहीं दिया। मौजूदा समय में बसपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष Mayawati हैं, जिनके कंधों पर कांशीराम की विरासत को आगे बढ़ाने का जिम्मा है और वो चार बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बन चुकी हैं। हालांकि उन्नीस सौ पंचानवे, संतानवे और 2002 में Mayawati कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई थी। सवर्ण समाज का विरोध कर जन्मी बसपा ने अपने वोट बैंक में सवर्ण समाज को भी जोड़ा है। साल 2022 के विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए बसपा ने अयोध्या में सवर्ण सम्मेलन किया था, जिसकी पूरी रणनीति सतीश मिश्रा ने बनाई थी और उसे जमीन पर उतारने का काम भी किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा छत्तीसगढ़ मॉडल के आधार पर उत्तर प्रदेश में 32 साल से वनवास झेल रही कांग्रेस की सरकार बनाने की कोशिशों में जुटी हुई हैं। पिछले 50 सालों में कांग्रेस प्रदेश में 50 सीटें भी नहीं जीत पाई है। आखिरी बार उन्नीस सौ नवासी में कांग्रेस ने चौरानवे सीटें जीती थी। उस वक्त जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी और जनता पार्टी को 208 सीटें मिली थी। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस को 46, छियानवे में 33, 2002 में 25, 2007 में 22, 2012 में 28 और 2017 में 7 सीटें ही मिल सकी। आजाद भारत में कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश को दिया था पहला मुख्यमंत्री और आखिरी बार उन्नीस सौ अट्ठासी में एनडी तिवारी को सौंपी थी जिम्मेदारी। इसके बाद से पार्टी वनवास और अज्ञातवास में है। एक तरफ कमजोर होती पार्टी के सामने अपने नेताओं को बचाने की चुनौती है तो दूसरी तरफ महिला कार्ड के जरिए वापसी की कोशिश कर रही है। राष्ट्रीय लोकदल यानी कि RLD. उत्तर प्रदेश में किसान के नेता के तौर पर अपनी पहचान बनाने वाले Chaudhary Charan Singh की विचारधारा को मानने वालों की कमी नहीं है और हाल ही में पश्चिमी उत्तर प्रदेश ने दिखाया भी। कांग्रेस मंत्रिमंडल में इस्तीफा देने के बाद Chaudhary Charan Singh ने अपना मोर्चा बनाया था, फिर उसका नाम बदल दिया था। इसके बाद 1977 में जनता दल में अपनी पार्टी का विलय भी कर लिया। 80 में पार्टी टूट गई और नया दल भी बन गया, फिर पार्टी का नाम भी बदला। इसके बाद पार्टी के भीतर Chaudhary Charan Singh के बेटे अजीत सिंह के हस्तक्षेप से विवाद खड़ा हो गया और सतासी में लोक दल दो भाग में बट गई और अठासी में लोक दल आ का जनता पार्टी में विलय हो गया।
साल उन्नीस सौ तिरानवे में लोकदल आ का कांग्रेस में विलय हो गया। मोटा मोटी तौर पर लोकदल कई बार बनी और टूटी भी, लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे में चौधरी अजीत सिंह ने पार्टी का नाम बदलकर राष्ट्रीय लोकदल कर दिया, जो Chaudhary Charan Singh की विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम कर रही है। राजनैतिक विशेषज्ञों का मानना है कि प्रदेश की कुर्सी अगर किसी को हासिल करनी है तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उन्हें मजबूत होना पड़ेगा, या यूं कहें कि यहां के वोट की उन्हें जरूरत होगी। और यहां पर चौधरी अजीत सिंह के निधन के बाद जयंत चौधरी ने मोर्चा संभाल रखा है, जिनका Samajwadi Party के साथ गठबंधन है और उनकी किसानों के बीच अच्छी पकड़ भी है। ऐसे में यह चुनाव काफी दिलचस्प होने वाला है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।